आज पेश होगा मोधी सरकार पार्ट टू का पहला बजट सुबह ही ग्यारा बज़े वितमंत्री निर्मला सितारवन पहली बार पेश करेंगी बजट कृषी रोजगार निर्यात पर रहेगा सरकार का फोकस राजसभा चुनाओ के लिए आज होगी वोटिंग बिहार और ओडिशा में निर्विरोत संपन हुआ है चुनाओ गुजरात में डाले जाएंगे वोट लोगसभा चुनाओ में जीत की वज़े से खाली हुई राजसभा की सीटें गुजरात की दोनों सीटों पर बीजेपी की जीत तै मिशन उत्तर प्रदेश में जूटी बीजेपी आज लखनओ दोरे पर जाएंगे कारकारी अथ्यक्ष जेपी नडडा पीए मोदी के दोरे से पहले तैयारियों का लेंगे जायजा छे जुलाई को पीए मोदी यूपी में करेंगे सदेसता अभियान की शुरुआत आरजे डियत्यक्ष लालु प्रसाद यादव की बेल की अर्जी पर सुनवाई आज जारखंड हाई कोट में होगी मामले की सुनवाई लालु ने आधी सजा काटने के आधार पर मांगी है बेल चारा घुटाला मामले में भुगत रहे हैं सजा हरियाना विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटे दुश्यंत चौटाला आज बुलाई पार्टी कारेकरताओं की मीटिंग चुनावी रन नीतियों पर करेंगे चर्चा अक्तुबर नॉम्बर में हो सकते हैं 90 सीटों पर चुनाव महराष्ट्र से कौंग्रिस विधायक नितेई शराने की बढ़ी मुश्किलें की चरबाज विधायक नितेई शराने को सरिंडर के बाद पुलिस ने कल किया था गिरफतार 50 समर्थकों के खिलाब भी एफाई यार दर्स इंजिनियर के साथ बचसलुकी का लगा है राने पर कारोप आज कोट में होगी पेशी जैपूर में बवाल के बाद आज भी बन रहेगी इंटरनेट सेवा शास्त्री नगर इलाके में अफवाह से बचने के लिए प्रशासन ने इंटरनेट पर कुछ समय के लिए लगाया है बैन इलाके में शांती बनाये रखने के लिए आज दिल्ली पहुंच सकता है मानसून दिल्ली में कई जगा हो सकती है तेज बारिश कई दशकों बाद जून महिने में नहीं बरसे मेग मौसम विभाग के मताबिक जल्द पूरे देश में पहुंच जाएगा मानसून और विश्यो कप क्रिकेट में आज होगी पाकिस्तान और बांगलादेश की भिडंत बांगलादेश के खिलाफ पाकिस्तान खेलेगा और इस वर्ल्ड कप का आखरी लीग सेमी फाइनल में पहुंचना पाक के लिए हुआ लगभग असंभाव